एक मित्र पूछते हैं कि मैं बहुत सरल शब्दों में इतनी बड़ी बड़ी बातों को समझा देता हूँ, तो ये मानते हैं कि ये कैसे संभव है और कहाँ से ये आता है। तो मित्र, मैं भी ऐसा अचंभित होता हूँ क्योंकि मुझे भी पता नहीं होता है। ये बात ऐसी है कि जब मैं बोलता हूँ तो मुझे भी पता नहीं होता कि मैं क्या बोलूँगा, इसके आगे का शब्द क्या होगा, आगे का सेंटेंस क्या होगा, मुझे भी पता नहीं होता, क्योंकि मैं कुछ तैयारी करके नहीं बोलता हूँ। जैसे दो लोग होते हैं ना, एक लोग जो अपने बौद्धिक लेवल से बोलते हैं तो वो क्या करते हैं कि नोट बना लेते, कुछ इधर का बात सुन लिया, किस कोई उधर का बात सुन लिया, इस शास्त्र में देखे उस शास्त्र में देखे और उस हिसाब से एक कंक्लूजन बना लिया और ये बोलना है, ऐसे बोलना है, ये नोट बना लिया और वो बोलने लगे। तो उनको पता होगा कि वो क्या बोलेंगे, कैसे बोलेंगे, क्यों बोलेंगे, उनको सब पता होगा। मगर हम जैसे लोगों को पता नहीं होगा कि हम क्या बोलेंगे, कैसे बोलेंगे और क्यों बोलेंगे। क्योंकि ये जो बातें हैं, ये बातें हम केवल माध्यम ही बनते इसमें। हम हम ये दावा नहीं करते हैं कि हम ज्ञानी है, हम जानते हैं, हम विद्वान है और शास्त्र से उदाहरण लेकर भी हम नहीं बोलते। जो पहले सुना था वो आ जाता है, मगर सोचते नहीं है कुछ, ऐसे बोल देते हैं। जैसे कोई गाता है, कोई नाचता है तो अपना सहज ढंग से उसको हम अभिव्यक्त कर देते हैं। हम इसमें केवल एक बांस की पोगरी जैसे बन जाते हैं, एक माध्यम जैसे बन जाते हैं, और जो आवाज़ आएगा, जो विचार आएगा, वो केवल परमात्मा का ही होगा। इसलिए हम इसमें क्रेडिट नहीं लेते हैं, है ना। तो आपको आपको लगेगा कि जो है मैं बहुत, आप बहुत मित्र बोलते हैं, कोई मुझे बोलता है कि गुरुजी, और कोई सतगुरु जी बोलता है, और प्रणाम बोलते हैं, प्रभु जी बोलते हैं, कोई स्वामी जी बोलते हैं, तो ये आपके मान्यता है। मैं नहीं कोई स्वामी जी हूँ, ना कोई दार्शनिक हूँ, ना कोई गुरु हूँ। ये बातें मुझे पसंद भी नहीं आती। मैं अपने को कुछ मानता नहीं हूँ, है ना। ये दूसरी बात है कि आप मुझे मान लेते हैं, वो आपका भ्रम है, वो आपकी मान्यता है। जैसे मुझे भी बहुत लोग बहुत बोलते, कोई बोलेगा ये जो है दार्शनिक व्यक्ति है, वो बोलेगा, क्योंकि उस वो जो है वो दर्शन में विश्वास करता है और मेरी बात जो है उसको लॉजिकल लगती है लगती है और वो मुझे एक बौद्धिक आदमी है बोलेगा। मगर मैं बौद्धिक आदमी तो है नहीं, दर्शन से तो कुछ तार्किक बौद्ध बौद्धिक इंटेलेक्चुअल जो नॉलेज है उससे तो मेरा कोई लेना देना ही नहीं है, तो इसलिए दार्शनिक तो मैं कतई नहीं हूँ। तो कुछ लोग मानेंगे ये गुरु है, क्योंकि ज्ञान की बात बांट रहा है। मगर मित्र, मैं कोई गुरु भी नहीं हूँ, मेरा कोई उद्देश्य नहीं है कि मैं किसी को शिष्य बना दूँ और जो है गुरु बनाऊँ, कोई आश्रम बना दूँ और जो है संन्यास और ये सब करूँ। ये बातें इस उद्देश्य से मैं नहीं बोला। मैं इसलिए बोलता हूँ कि बोलने में मुझे मज़ा आता है। जैसे आपको सुनने में मज़ा आता है तो ऐसे ही मुझे बोलने भी मज़ा आता है। आप भी तो समय निकाल कर मुझे सुन रहे हैं ना, है आपका अमूल्य समय जो है आप दे रहे हैं इसमें और सुन रहे। क्यों सुन रहे हैं? क्योंकि आपको सुनने में कुछ मज़ा आ रहा है, कुछ आनंद आ रहा है, कुछ जीवन की नई नई दिशा दिख रही है, नया आयाम का अनुभव हो रहा है। तो ऐसे ही जब मैं बोलता हूँ मुझे भी ऐसा ही होता है, आनंद आ रहा होता है, कुछ नया दिशा खुल रहा होता है बोलते वक्त। तो इसी हिसाब से मैं बोलता हूँ। और मैं, मेरा उद्देश्य नहीं है कि मैं बोल के किसी को सुधार लूँ, किसी का आ, जो है शिष्य बना दूँ, तो ये मेरा उद्देश्य नहीं होता। जैसे गायक गाता है, संगीतज्ञ बजाता है और वो उसमें डूब जाता है, मैं भी इसमें डूब जाता हूँ। कोई टॉपिक ले लेता हूँ और उसमें डूब जाता हूँ और जो कुछ आएगा उसको प्रकट कर कर देता हूँ। तो कहाँ से आएगा मुझे पता नहीं, कहाँ से आता है ये मुझे पता नहीं है। आप ऐसे समझ सकते हैं कि ये जो है परमात्मा से आ रहा है। ये आप समझेंगे तो ज़्यादा आपको लाभ होगा, है ना। तो इसीलिए जो लोग हैं आप पसंद करते हैं, प्रभावित होते हैं। बहुत मित्र ने तो मुझे डोनेशन भी किया है, है ना। जैसे कोई लोग दस हज़ार पंद्रह हज़ार ऐसे मुझे डोनेशन भी देते हैं। तो बात तो सामान्य है, मगर वो क्यों इतना रुपया दे रहे हैं मुझे? नहीं तो मुझे देखा है कभी उन्होंने, है ना, मेरी बातें सुना है, बस इतना सा, इतने में ही क्यों वो प्रभावित हुए? क्योंकि उनके जीवन में कुछ वैल्यू का ऐड हो गया होगा, उनके जीवन में कुछ अनूठा आयाम प्रवेश हो गया होगा और जो है मेरे शब्दों ने कुछ काम कर लिया होगा उनका जीवन में, तो इसलिए वो दे रहे हैं। मगर इसमें मैं अपने को कोई क्रेडिट नहीं लेता। मैं ये नहीं बोलता कि मेरे कारण जो है उनको जीवन में रूपांतरण हुआ, मैं है ही नहीं हूँ, है ना, मेरे कारण है नहीं, वो परमात्मा के कारण उनको लाभ हो रहा है। और जो है मेरे ऊपर से जो है परमात्मा बोलता है, क्योंकि मैं तो शून्य हो गया हूँ अपने में, मुझे तो मैं जैसा कुछ मानता नहीं हूँ। तो इसलिए जो भी होता है मैं तो मानता हूँ कि परमात्मा से ही हो रहा होता है। जब मैं उठता हूँ, बैठता हूँ, बोलता हूँ, जो भी हो, दुख होता है तो भी परमात्मा का ही दुख मानता हूँ, अस्तित्व का ही मानता हूँ, अपना भिन्न तो मैं नहीं मानता हूँ।
तो इसलिए मैं जब, जब बोलूँगा तो क्या होगा कि परमात्मा ही बोलेगा, मैं ऐसा मानता हूँ। और जो बात ऐसी होती है कि मैं माध्यम होता हूँ इसमें, एक बांसुरी जैसा, और जो है मेरे से जो है परमात्मा कुछ बोलना चाहता है और आपसे बोलना चाहता है। मुझे वो माध्यम बना रहा है, मैं केवल एक माध्यम हूँ। और जो बातें आप तक पहुँच रही है वो बातें में मेरा कोई भी अपना अधिकार नहीं है। मैं ये नहीं मानता कि मेरा अधिकार है, है ना। मैं तो एक खालीपन हूँ और उससे जो है बिना झंकृत हो रही है। और वो आवाज़ जो है वो आप तक, परमात्मा मेरे माध्यम से आपको सहयोग कर रहा है, परमात्मा मेरे कारण से आपको कुछ समझा रहा है। क्यों? क्योंकि परमात्मा के पास कुछ शब्द तो है नहीं, परमात्मा बोल तो नहीं सकता, तो वो किसी न किसी को माध्यम बनाएगा और वो मुझे माध्यम बनाता और आपको वो सहयोग कर रहा है। तो इसीलिए जो है आपके जीवन में परिवर्तन होता होगा। तो इसमें मेरा कोई योगदान है नहीं, है ना, वो सब परमात्मा का ही योगदान है। इसलिए उसके जीवन में जो है लाभ हुआ होगा और लोग जो है डोनेशन दे रहे हैं। आप भी दे सकते हैं, क्योंकि मेरे इस कार्य को आगे बढ़ाने में हम इसको थोड़ा बड़ा करके ले जा सकते हैं और इसमें जो है स्रोत साधन की थोड़ी कमी है। और अब अगर आपके पास कोई हो तो आप मुझे व्हाट्सएप पर बात कर सकते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में वो नंबर दिया हुआ है, आप बात करें। और जो है ये कर्म जो है परमात्मा का ही कर्म है और आपको परमात्मा ही बोल रहा है, आप ये समझ के सुन सकते हैं। और जो है मैं इसमें अपना क्रेडिट नहीं लेता, है ना, ऐसा है। मैं बौद्धिक रूप से तो बोलता नहीं हूँ, मन से तो मैं बोलता नहीं हूँ। हाँ, शब्द जो है मन में होते हैं, मगर जो साइलेंस है वो तो मेरा नहीं होता है। इसलिए मेरे शब्द में ये होगा कि साइलेंस होगा और वो साइलेंस जो है शब्दों में प्रकटित होगा, कुछ इशारे होंगे उसमें। तो इसलिए मेरा कोई उत्तरदायित्व तो नहीं है आपके ऊपर, है ना। आपको अच्छा लगा, बुरा लगा, आपका जीवन में कुछ बदलाहट आया, उसका मेरा अपना कोई भूमिका नहीं है। मैं ये नहीं मानता कि मेरा कोई भूमिका है। आपको अच्छा नहीं लगा, आपके जीवन में कुछ लाभ नहीं हुआ, दिक्कत हुई, तो भी मेरा उसमें कोई योगदान नहीं है, क्योंकि मैंने तो अपना, अपने को मैं नहीं मानता है। सभी को, सभी कुछ मेरे भीतर जो है सभी को परमात्मा मानता। तो इसीलिए कुछ लाभ हुआ तो भी आप धन्यवाद उसी को दें। <laughs> ये बात मुझे धन्यवाद देने की बात है नहीं, आप परमात्मा को धन्यवाद दें, हैं। मैं तो केवल माध्यम हूँ।
आपने एक चुटकुले सुना होगा, एक आदमी जो है गरीब था और धनी हो गया। जब वो धनी हो गया और लोग उसको नमस्कार करने लगे, पहले उसको घृणा करते थे, धनी होने के बाद नमस्कार करने लगे। और वो आदमी थोड़ा अजीब था और जो उसको नमस्कार करता था वो ये बताता कि मैं लक्ष्मी से कह दूंगा, लक्ष्मी से कह दूंगा, वो ये बोलता था। और लोग उससे ये बोलते थे कि भाई हम तुझे नमस्कार कर रहे हैं, तू क्यों बोलता है कि लक्ष्मी से कह दूंगा। और वो आदमी बोलता है भाई ये ये जो नमस्कार कर रहा है ये मुझे नमस्कार नहीं कर रहा है, अगर ये मुझे नमस्कार करता होगा तो पहले भी गरीब जब था उस वक्त भी नमस्कार करता होगा, अब जब धन है मेरे पास तभी नमस्कार करता, तो ये नमस्कार मुझसे किया हुआ नमस्कार है नहीं, ये लक्ष्मी से धन से किया हुआ नमस्कार है, इसलिए मैं वो नमस्कार नहीं लेता, जिसका है उसी से कह दूंगा बोलता हूँ है। तो ऐसे ही बात है इसमें। धन्यवाद मैं भी लेना नहीं चाहता, है ना। आप परमात्मा को धन्यवाद दें और उससे अनुग्रहित हो जाएं, कुछ लाभ हो रहा है तो उसी से हो रहा है और मैं केवल माध्यम हूँ। और मैं अपने को एक बिल्कुल ना कुछ की सरह मानता हूँ। और मुझे शर्म भी आती है जब आपसे बात करता हूँ। आप जो है मुझे बहुत दिग्गज भी हैं, बहुत मेरे उम्र से भी कोई आदरणीय भी हैं, है ना। तो मुझे शर्म आती है कि मैं आ, जब आप बोलते हैं कि प्रभु जी, है ना, और सदगुरु गुरु ये बात बोलते हैं तो मुझे कुछ थोड़ा हीनता फील होता है। तो मुझे कोई बोले कि मित्र बोले तो ठीक ठीक लगता है, इससे भी अच्छा मुझे ये लगता है कोई मुझे भैया बोले, है ना। मैं अपने को बच्चा ही मानता हूँ अभी भी, है ना। मुझे भैया बोल सकते हैं आप, कोई बात नहीं है। मैं एक माध्यम हूँ, परमात्मा जो है बोल रहा है और जो कहना है वो आप से कह रहा है मेरे माध्यम से। तो माध्यम हो, आपका सम्मान आदर अगर है तो परमात्मा के ऊपर है, क्योंकि जो आप समझते हैं मुझे, मैं वो हूँ नहीं। जैसे मैंने बताया ना, कोई दार्शनिक समझते हैं मुझे, क्योंकि मैं दर्शन की बात करता, मगर वो हूँ नहीं, उसको वो लगता। किसी को लगेगा स्वामी जी, मगर वो स्वामी जी भी हूँ नहीं, मैं कुछ भी नहीं हूँ, मेरा स्थिति ये है। और लोग मानते हैं कि कोई कुछ मानता है, कोई कुछ मानता है, वो उसके अपने धारणा है, है ना। तो मेरे में से तो कुछ है ही नहीं। और जो है मैं आनंदित होता हूँ जब ऐसी ज्ञान की बातें करता हूँ तो मुझे आनंद आता है, जैसे आप सुनते वक्त आपको आनंद आता है। तो बात ऐसी होती है और इसीलिए जो है बात गहरी भी होती है, रूपांतरण भी इसमें होता है जब सुनते हैं हम आप, क्योंकि मैं अगर मैं बौद्धिक रूप से बोलूँ तो आपको कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा। आप मुझे डोनेशन नहीं देंगे भाई, आप पंद्रह बीस हज़ार डोनेशन दे रहे हैं मुझे, तो अगर मैं बौद्धिक रूप से बोलता तो आपके ऊपर कोई प्रभाव ही नहीं पड़ता, तो क्यों देंगे भाई आप? लगता है कि आपके हृदय को, को बात छू रही है, आपके दिल में ये बात जो है प्रवेश कर रही है, आपको हार्ट को छू रही है, है ना। तो इतनी गहरी बात क्यों हुई? क्योंकि ये बात जो है ये परमात्मा से आ रही है, बोल सकते हैं साइलेंस से आ रही है, ना कुछ होने से, सुनने से आ रही है, आप ये बोल सकते हैं सुनने से आ रही है, तो इसीलिए उसका जो है प्रभाव है। और आपने खुले मन से हार्दिकता से उसको सुन लिया तो एक जादू है, एक कीमिया है, वो आपको बदल के रख देगा। तो ऐसी बात होती है जैसे हम osho को सुनते हैं ना, है ना, osho को जब खुला मन से, प्रेम से, हृदय से जब हम उनको सुनते हैं तो हमको बदल के रख देता है, आँख से आंसू आने लगता है। मगर बौद्धिक बात आप समझे, आँख से आंसू नहीं आएगा। तो ऐसा है मित्रों, तो आज के लिए इतना ही बोलूँगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।